हेलो एवरीबॉडी, नमस्कार दोस्तों, कैसे हो सभी असिस्टेंट लाइनमैन एस्पिरेंट हो? तो आशा करता हूँ अच्छे ही होंगे। तो चलिए आइए हम थोड़ी ही बात करते हैं। सभी हम यूट्यूब पर जब सर्च करते हैं, वही एक ही चीज़ सर्च करते हैं असिस्टेंट लाइनमैन का dv के लिए, dv के लिए जो है वो डेट का रिजल्ट कब आएगा, ठीक है। अभी एक बात तो ये है, dv के लिए रिजल्ट कब आएगा, अब सभी बच्चों के मन में यही है मेन बात। और दूसरी बात क्या है, दूसरी बात है एक कि भाई जो अपना alm का कट ऑफ क्या रहेगी, कट ऑफ क्या रहेगी। अब दो बातें मेन हैं, alm cutoff और रिजल्ट dv के लिए कब आएगा। यही सभी बच्चों को खाए जा रही हैं। जब भी फ़ोन बच्चे निकालते होंगे और वो इसी चीज़ को सर्च करते हैं कि भाई कोई नई वीडियो आ गई हो या कोई नई इन्फॉर्मेशन आ गई हो साइट के ऊपर तो हमें पता लग जाए। तो चलिए हम थोड़ा डाउट क्लियर करते हैं आपका इस वीडियो के माध्यम से, वीडियो के लास्ट तक बने रहें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं <clears throat> कट ऑफ की। कट ऑफ की देखो मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई हुई है, ठीक है। कट ऑफ की बहुत सारी वीडियो बनाई हुई है। तो कट ऑफ में भाई सबसे पहले हम बात करेंगे, इस वीडियो पर बने रहे, ध्यान से देखो, मैं सही बताने की कोशिश करता हूँ। हम जनरल की बात कर लेते हैं पहले तो, ठीक है। जनरल की फिलहाल dv के लिए बात कर रहा हूँ मैं वीडियो में, dv के लिए कितनी रहेगी, तो जनरल की जो रहेगी ना dv के लिए, वो आपकी, क्योंकि ये जो पेपर है मॉडरेट पेपर था, ये ना आसान था ना मुश्किल था, और बच्चों के ज़्यादा नंबर बन रहे हैं आईटीआई वालों के। इसमें एक और भी बात बताऊंगा मैं साथ में आपको कि पहले dv की बात कर लेते हैं कट ऑफ की, फिर वो दूसरी बात मैं आपको बताता हूँ। वीडियो हो सकता है थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन वीडियो को पूरा देखें, ठीक है। तो कट ऑफ की बात करते हैं जनरल की dv के लिए, ठीक है प्यारे बच्चों। अब dv के लिए कितनी रहेगी, तो dv के लिए जनरल की जो रहेगी वो रहेगी 45 से 50, बस 45 से 50, ठीक है। बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि 44 से 50 रहेगी। कभी ये सोचोगे आप 44 से 50 तक भाई dv के लिए रहेगी। चलो अब हम एससी की बात कर लेते हैं। तो एससी जो के लिए, जो dv के लिए जो रहेगी, इसकी जो 44 से 50 बता दी मैंने, ठीक है। इसकी जो एससी की बात अगर करेंगे हम, तो इसकी भाई 36 से 45 के बीच में dv के लिए कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है। अब बात करते हैं कैटेगरी बी सी ए बी सी बी की। अब भाई देखो बी सी ए की भी जो बात करेंगे वो भी आपकी 40 से 44 तक या 45 तक रह सकती है। बी सी बी की थोड़ी सी भाई देखो ज़्यादा रहती है क्योंकि पोस्ट कम होती हैं, इसलिए इसकी भी भाई, भाई 42 से 46 तक या 45 तक, मतलब इस दौरान एक दो नंबर का ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, इतना ही रहेगा, ठीक है। अभी बात कर देते हैं ई डब्ल्यू एस की, ठीक है। ई डब्ल्यू एस की बात कर लेते हैं। इसके अंदर वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन वीडियो को ध्यान से देखें, भाई बहुत काम की वीडियो बना रहा हूँ मैं। ई डब्ल्यू एस की जो है, मैंने जो जनरल की बताई थी वो आपको चवालीस से पचास बताई थी, ठीक है। तो इसकी भी आप कम ना सोचें, ठीक है। इसके dv के लिए भी पैंतालीस से पचास के बीच में ही सोचें आप इसकी, ठीक है। तो ज़्यादातर भाई देखो मैं बता रहा हूँ आपको, एक क्लियर सी बात देख लो आप लोग सारे जो वीडियो देख रहे हो, बार बार आप कमेंट करते हो सर भाई मेरे पचास प्लस पाँच मेरा हो जाएगा, मेरे साठ प्लस फलाना दिखड़ा है इतना हो जाएगा। तो मेन बात चीज़ देख लो भाई कि जिसके कैटेगरी में पैंतीस नंबर हैं, मतलब मैं एक्स सर्विसमैन की बात नहीं कर रहा, उससे अलावा जितने भी S C, B C A, B C B या जनरल हैं उनमें कैटेगरी में देख लो, जो एस सी है बी, उसमें पैंतीस नंबर से चालू हो जाओ भाई और पचास नंबर तक dv भाई आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि आपको पता है कितनी पोस्टें हैं, तेरह सौ सात पोस्ट हैं भाई। तेरह सौ सात पोस्टों के अंदर जब अगर हम चार से भी गुणा करते हैं लगभग बावन सौ आदमियों को बुलाएंगे लगभग, ठीक है, पाँच हज़ार कुछ समथिंग बुलाएंगे। अभी आपको पता ही है कि ये कितने लोगों ने एग्ज़ाम दिया था, लगभग वही सत्ताईस हज़ार समथिंग कुछ कैंडिडेटों ने एग्ज़ाम में बैठे थे, तो उसमें से पचपन सौ के करीब ये बुलाने हैं। तो बच्चों के ज़्यादा नंबर बन नहीं रहे, कमेंट करके कोई कुछ भी कह दे। दूसरी बात एक और भी है, बच्चे पता नहीं वो या आप में से या कुछ बच्चे हैं कि वो कमेंट करते हैं कि सर नोला मेरे पैंसठ हैं पर घर में नौकरी नहीं है तो क्या मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। अरे यार सिलेक्शन में तुम बच्चों के दिमाग में डिमोटिवेट क्यों करते हो। अच्छा, तो मैं दूसरे पॉइंट की बात कर रहा था आपकी, फिर हम रिजल्ट की बात करेंगे, तो वीडियो में बने रहें। तो भाई अभी एक चीज़ और है कि ये जो फॉर्म भरा था ये आपको पता है, ये बता देता हूँ इसकी जो क्वालिफिकेशन थी, क्वालिफिकेशन देखो भाई इसकी मेन चीज़ देख लो भाई प्यारे बच्चों, matric with two year I T I electrician and wireman trade having two year vocational course, ये मांग रखा था under the trade of lineman electrician maintenance repair जो भी है, इसके अंदर साठ परसेंट मार्क्स मांग रखे थे जनरल कैटेगरी के, पचपन एस सी मांग रखे थे, ठीक है। अब एक समस्या क्या है कि इसके अंदर जिन्होंने, कलर चेंज करता हूँ एक सेकंड, diploma, diploma बीटेक, अगर वो पर्सन इंक्लूड हैं तो इसकी लिस्ट थोड़ी आई जा सकती है। अभी ये लोग जो हैं बहुत ध्यान से देखने की बात है कि जो पॉलिटेक्निक डिप्लोमा होल्डर हैं और जो बीटेक हैं वो eligible है या नहीं, ये क्वेश्चन उठता है कि eligible है नहीं, क्योंकि आईटीआई की पोस्ट इसमें साफ साफ लिख रखा है कि भाई ये आईटीआई की पोस्ट है, matric with two year ITI electrician wireman, तो वो eligible है नहीं। एक बात बताता हूँ मैं आपको कि जो अपना पॉलिटेक्निक के ऊपर जो जेई की पोस्ट होती हैं, जूनियर इंजीनियर की, जो जेई की पोस्ट निकलती हैं, उनके लिए थ्री ईयर डिप्लोमा मांगते हैं पॉलिटेक्निक, तो वहाँ बीटेक वाले भी अप्लाई करते हैं और वहाँ उनका सिलेक्शन होता है। अभी इसके अंदर सिलेक्शन होगा या नहीं होगा वो मैं कुछ कह नहीं सकता, क्योंकि मेरे पास कोई प्रमाण नहीं है ऐसा कि होगा या नहीं होगा, वो dv के लिए उनको बुलाएंगे या नहीं बुलाएंगे, उनका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। तो उससे अगर देखिए पॉलिटेक्निक डिप्लोमा होल्डर जो होते हैं वो थोड़े ही हायर एजुकेशन हो जाती है, बीटेक की उससे भी हायर हो जाएगी। अगर वो लोग इसमें बैठे हैं तो वो लोग भी इस काउंटिंग में आएंगे dv के लिए, तो वहाँ जो अपनी कट ऑफ है कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत इंक्रीज हो सकती है, तो उसके ज़रिए हो सकती है। अगर आईटीआई का लेवल के अकॉर्डिंग ही बच्चे बैठे हैं तो ज़्यादा नहीं जाएगी, जो मैंने बताई है उतनी ही जाएगी, पचास से ऊपर नहीं जाएगी dv के लिए। अगर पॉलिटेक्निक बीटेक वाले हैं तो थोड़ी ही बढ़ सकती है, क्योंकि ये इंटेलिजेंट लोग होते हैं। अब इनका सिलेक्शन dv में बुलाया है या इनको फाइनल में लेंगे या नहीं लेंगे, eligible है या नहीं, उसका मुझे नहीं पता। चलिए हमारा नेक्स्ट जो मेन पॉइंट है उसकी बात करते हैं हम कि रिजल्ट कब आएगा। रिजल्ट कब आएगा भाई, रिजल्ट alm का कब आएगा। अभी alm का रिजल्ट है ना भाई, तेरह सौ सात पोस्ट है हमारे जो चेयरमैन साहब हैं खदरी जी, ठीक है, वो जल्दी इसका निकालेंगे। इसकी ज़्यादातर मैं आपको डेट बता देता हूँ, वीडियो जो बहुत ज़्यादा लंबी हो चुकी है तो लेकिन फिर भी आप लोग बने हुए हैं। तो जो रिजल्ट जो है भाई वो रिजल्ट है उसका डेट मैं आपको दे देता हूँ। मेरे उस गुप्त सूत्रों से पता लग गया कि रिजल्ट जो है dv के लिए वो पच्चीस दिसंबर तक आ सकता है पूरा पूरा। इसके भी पूरा किया गया नब्बे परसेंट चांस है भाई। देखो ना आए तो ये मत कहना कि सर आपने कहा था और आया नहीं, मैं भगवान तो हूँ नहीं, लेकिन भाई जहाँ तक मेरे को पता लग गया है मैंने इसके लिए आपको वीडियो बना दी। तो भाई देखो अगर कोई आपका कमेंट आप लिख सकते हो, वो भी रिस्पेक्टफुली लिखें, नेगेटिव कमेंट प्लीज़ ना लिखें। मैंने आप लोगों की भलाई के लिए बनाई, मैंने कोई अपनी तरफ से इसमें कुछ मिक्स मसाला नहीं किया है। तो भाई आपने वीडियो देखी, बहुत अच्छा लगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं नई वीडियो में। ओके, धन्यवाद, बाय बाय, राम राम।